हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी लेके आया हूँ वो आपका Arcelor Mittal Nippon steel plant की तरफ से वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। इसको हम निप्पो स्टील प्लांट से भी जानते हैं। बेसिकली इन्होंने बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए वैकेंसी निकाली है, तो किसी भी टाइप का एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा है। ये आपका ट्रेनिंग पोजीशन के लिए वैकेंसी रहेगी और एक परमानेंट Job आपको देखने को मिलेगी। परमानेंट मतलब कि क्या रहता है कि आप परमानेंट बेस पे काम करेंगे, ऑन रोल के बेस पे काम करेंगे, एक बढ़िया सैलरी के साथ यहाँ पे काम करेंगे। और यहाँ पे बात कर लेते हैं सबसे पहले पोजीशन के बारे में। तो यहाँ पे दो कैटेगरी टाइप की वैकेंसी है। पहला जो कैटेगरी रहेगा वो डिप्लोमा के लिए रहेगा। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है या फिर 2024 में कंप्लीट करने वाले हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा जो कैटेगरी रहेगा वो बी बी टेक वालों के लिए रहेगा। अगर आपने बी बी टेक कंप्लीट कर रखा है या फिर 2024 में आपका या फिर 2025 में भी आपका बी बी टेक कंप्लीट होने वाला है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। पास आउट ईयर को ध्यानपूर्वक देख लेना, 2024 वाले डिप्लोमा के अंदर एलिजिबल है और पहले अगर आप पास आउट हो चुके हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बी बी टेक के अंदर यहाँ पे 2025 तक रखा है। अगर आप 2025 में पास आउट होने वाले हैं तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल है, या फिर 2025 से पहले 2024, 2023 में अगर आप पास आउट हो चुके हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे ऑल ब्रांच एलिजिबल है, मतलब कि आपने किसी भी ब्रांच में बी बी टेक कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, बिल्कुल जी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, वीडियो को स्किप कर देते हैं, डायरेक्टली उनको अप्लाई लिंक से मतलब रहता है, बस उनको अप्लाई लिंक चाहिए। तो अगर आपको अप्लाई लिंक चाहिए, मैंने ऑलरेडी दे रखा है टेलीग्राम पे, व्हाट्सअप चैनल पे, लिंक्डइन पे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के कमेंट बॉक्स में सारी जगह दे रखा है। अगर आप खुद अप्लाई कर सकते हैं, आपके अंदर इतना है कि खुद अप्लाई कर दूंगा तो अप्लाई कर दीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी जगह अप्लाई लिंक मिल जाएगा। और अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो इतना आपको समझ में आएगा कि इसके अंदर आपका सैलरी क्या रहेगा, Job लोकेशन क्या रहेगा, एंड यहाँ पे अप्लाई का पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, इंटरव्यू की प्रिपरेशन कैसे करनी है, क्या-क्या इंटरव्यू में सवाल पूछे जाएंगे, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अंत तक पूरा देखिएगा वीडियो को, मैंने आपको पहले ही सब कुछ यहाँ पे बता दिया है। और इसके अंदर मेल फीमेल दोनों टाइप के कैटेगरी वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मतलब कि मेल भी एलिजिबल है और फीमेल भी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक तो बनता है, इससे हमारा मोटिवेशन बना रहता है। जब आप वीडियो को लाइक करते हो, हमने मात्र यहाँ पे 900 प्लस लाइक का टारगेट रखा है और अपने दोस्तों के अंदर ये वीडियो सजेस्ट कर दीजिएगा। देखिए फायदा क्या रहता है, अगर आपके दोस्त का सिलेक्शन हो गया और आपका सिलेक्शन हो गया तो आपको एक ग्रुप मिल जाता है, आप दोनों रीलोकेट हो सकते हैं, क्योंकि अकेले रीलोकेट होने में प्रॉब्लम रहती है। तो आप अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को सजेस्ट करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा। और एक चीज़ का और ध्यान रखना कि कमेंट बॉक्स में अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बताना, इससे आपको फायदा मिलेगा कि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा जो आपने मुझको कमेंट बॉक्स में बता रखा है। बताना यह है कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका ट्रेड कौन सा है, आपका पास आउट ईयर कौन सा है, आप फ्रेशर हो कि एक्सपीरियंस होल्डर हो और आप अभी कौन से लोकेशन के अंदर जॉब सर्च कर रहे हैं। और यदि आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड करवा दिया है कनेक्ट विथ मी का, सिंपली उस पर क्लिक कर देना, ये टैब ओपन होगा। जो भी प्लेटफॉर्म यूज करता है, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, ये ऊपर आइकन दे रखा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और हमसे कनेक्ट हो जाना है। एंड यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम करते हैं। हमारे चैनल के थ्रू इस पर क्लिक करके आप उन सभी स्टूडेंट को देख सकते हैं जो आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं। इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पे दो टाइप की वैकेंसी है। पहली वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है लिंक्डइन पे, इनके ऑफिशियली लिंक्डइन अकाउंट के थ्रू वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है। Arcelor Mittal Nippon steel plant, जिसको हम निप्पो स्टील प्लांट बोलते हैं, दो दिन पहले वैकेंसी इन्होंने डाली है। और यहाँ पे बी बी टेक वाले कैंडिडेट एलिजिबल है। आपका पोजीशन ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का रहेगा। लगभग सारी ब्रांच आपको देखने को मिलेगी, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और भी बहुत सारी ब्रांच आपको देखने को मिल जाती है। 2025 वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं और 2025 से पहले अगर आप पास आउट हो चुके हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन कौन से ब्रांच एलिजिबल है। Mechanical, electrical, ceramic, civil, metallurgy, ये सारी ब्रांच आपको देखने को मिलेगी। ये आपका अप्लाई लिंक यहाँ पे दे रखा है। एक फुल टाइम परमानेंट जॉब आपको देखने को मिलेगा। सिलेक्शन आपका रहेगा वो आपका एक यहाँ पे ऑनलाइन असेसमेंट होगा। असेसमेंट मतलब कि ऑनलाइन एग्जाम होगा जो आपको घर पे बैठ के देना पड़ेगा अपने लैपटॉप से, अपने पीसी से। लैपटॉप है तो ठीक है, नहीं तो आपके पास यहाँ पे कंप्यूटर होना चाहिए जिसमें एक वेबकैम होना चाहिए, एक माइक्रोफोन होना चाहिए, तभी आप इस एग्जाम को यहाँ पे दे पाएंगे। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, तो आप साइबर कैफे में जा सकते हैं एक घंटे के लिए। जब भी इसका एग्जाम होगा उस दिन तो आप जाके एग्जाम दे सकते हैं। अब यहाँ पे अप्लाई लिंक दे रखा है, ये वैकेंसी आपकी रहेगी यहाँ पे लिंक्डइन के थ्रू। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। अगली वैकेंसी दे रखी है यहाँ पे बीकानेर पॉलिटेक्निक कॉलेज, इन्होंने वैकेंसी पोस्ट आउट कर रखी है। इसके अंदर जो रहेगा आपका डिप्लोमा इंजीनियर का हायरिंग है और इसके अंदर आपकी जो पोजीशन रहेगी डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन आपको देखने को मिलेगा। एज ए डी टी आप यहाँ पे हायर किए जाएंगे। उसके बाद आपका जूनियर इंजीनियर का पोजीशन आपको देखने को मिल जाता है। दोनों का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वन बाय वन हम अप्लाई कर लेते हैं। पहला जीटी का अप्लाई कर लेते हैं, उसके बाद हम अप्लाई कर लेते हैं यहाँ पे डीटी का। फिर भी मैं आपको डीटी के अंदर ब्रांच बता देता हूँ कि कौन कौन सी ब्रांच आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहली बात यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है, अगर आप देख पाएंगे तो यहाँ पे जो ब्रांच रहेगी आपकी यहाँ पे इन्होंने देख पा रहे हैं आपकी सिविल ब्रांच एलिजिबल है, सिरेमिक एलिजिबल है, केमिकल एलिजिबल है, कंप्यूटर साइंस एलिजिबल है, इलेक्ट्रिकल एलिजिबल है, इंस्ट्रूमेंटेशन एलिजिबल है, मैकेनिकल एलिजिबल है, मेटलर्जी एलिजिबल है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन एलिजिबल है। उसके अलावा यहाँ पे 2022, 23 और 24 वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। अभी तक अभी तक इनका जो फॉर्म है वो एक्टिव है, तो अप्लाई जरूर करिएगा। पहले हम अप्लाई करते हैं यहाँ पे जो आपका यहाँ पे रहेगा जीटी का फॉर्म। तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, तो इसके अंदर देख लीजिएगा। आपका परसेंटेज क्राइटेरिया पैंसठ परसेंट होना चाहिए फॉर ए बीटेक के अंदर, जो आपका पैंसठ परसेंट होना चाहिए, एग्रीगेट आपका होना चाहिए, जो कि आपका सेवन सेमेस्टर तक होता है, वो आपका 2024 या 2025 में पास आउट होने वाले हैं। तो आपका यहाँ पे फिफ्थ सेमेस्टर तक यहाँ पे 65 परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए और बैकलॉग आपकी नहीं होनी चाहिए। दसवीं और बारहवीं के अंदर आपका यहाँ पे होना चाहिए 65 परसेंट, तो इन्होंने बोल दिया है। उसके अलावा यहाँ पे मेल फीमेल दोनों टाइप के कैंडिडेट एलिजिबल है। उसके अलावा अगर आप नीचे आएंगे तो इसका जो लास्ट डेट रहेगा सात अप्रैल 2024 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टिक करना है रिकॉर्ड पाने के लिए, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। आपके सामने एक न्यू टैब ओपन होगा, फिर स्क्रॉल डाउन करना है। आपका जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको डालनी पड़ेगी। आपका फुल नेम क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, होम टाउन कहाँ पे, कौन से स्टेट के अंदर है, आपका होम टाउन सिटी क्या है, जेंडर क्या है। उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आएंगे यहाँ पे बी बी टेक की डिटेल डालनी पड़ेगी, आपकी कॉलेज का क्या नाम है। उसके बाद आपने क्या कर रखा है, बी कर रखा है कि बी टेक कर रखा है, यहाँ पे मैंने बी टेक डाला है। और आपकी ब्रांच कौन सी है, जैसे कि यहाँ पे जो ब्रांच है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, मेटलर्जी, सिरेमिक और सिविल, ये आपकी पांच ब्रांच एलिजिबल है। मैंने यहाँ पे सिविल को फिल कर दिया है। उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है, नीचे आना है। उसके बाद पूछा है कि आपका पास आउट ईयर कौन सा है, तो यहाँ पे तीन पास आउट ईयर वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तेईस, चौबीस और पच्चीस। अगर आपका पास आउट ईयर 2025 का है तो भी एलिजिबल है, चौबीस का है तो भी एलिजिबल है, तेईस का है तो भी एलिजिबल है। 2025 में जो पास आउट होने वाले हैं उनको पहले इंटर्नशिप मिलेगा, 2024 और 2023 वालों को यहाँ पे जो मिलेगा ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का प्रोग्राम मिलेगा। तो पहले आपको इंटर्नशिप कराई जाएगी यहाँ पे छः महीने की, उसके बाद आपका यहाँ पे जीटी का प्रोग्राम होगा, उसके बाद यहाँ पे आपको Job मिलेगी। तो ये आपका यहाँ पे होने वाला है। एंड यहाँ पे मैंने यहाँ पे 2025 डाल दिया है। उसके बाद पूछा कि आपके टोटल एग्रीगेट कितने बने, तो आपको डाल देना है। जैसे कि यहाँ पे दिक्कत आपको रहेगी, जो कैंडिडेट यहाँ पे अभी थर्ड ईयर के अंदर है, मतलब कि उनका मान लेते हैं कि अगर वो अभी फिफ्थ सेमेस्टर में है, तो अगर उनके जितने भी परसेंटेज बने अभी तक के, वो परसेंटेज आपको फिल करना है। बैकलॉग है कि नहीं है, बैकलॉग नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे आपको नो वाले बटन पर टिक कर देना है। नेक्स्ट वाला बटन है, इस पर आपको चले जाना है। यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ, वापस से एक न्यू टैब ओपन होगा, बारहवीं की डिटेल पूछी जाएगी। और यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज रहेंगे कि अगर उन्होंने ट्वेल्थ कर रखा है, बारहवीं कर रखा है, अगर आपने डिप्लोमा के बाद बीटेक कर रखा है तो आप डिप्लोमा के परसेंटेज डालेंगे, अगर आपने ट्वेल्थ के बाद बीटेक कर रखा है तो आप ट्वेल्थ के परसेंटेज यहाँ पे फिल करेंगे। उसके अलावा यहाँ पे जो आ रखा है वो आपका रहेगा, अगर आपने ट्वेल्थ किया है तो उसके आपके पासिंग ईयर आपको डालना है, और अगर आपने डिप्लोमा किया है तो उसका पासिंग ईयर डालना है। तो इन्होंने मेंशन नहीं कर रखा है, लेकिन ऊपर इन्होंने ट्वेल्थ और डिप्लोमा दे रखा है। तो आपको अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपको डिप्लोमा का पास आउट ईयर डालना है, ट्वेल्थ कर रखा है तो ट्वेल्थ का पास आउट ईयर डालना है। यहाँ पे उन्होंने ओनली ट्वेल्थ लिखा है, तो यहाँ पे जो भी लिखा है उसके अकॉर्डिंग आपको फिल कर देना है।
उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पर टिक करना है, दसवीं के परसेंटेज और पास आउट डेट डालना है, फिर नेक्स्ट वाले बटन पर टिक करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, अपने रिज्यूम को अपलोड कर देना है। रिज्यूम का साइज 500 केबी से कम होना चाहिए, 500 केबी से ज़्यादा होगा तो अपलोड नहीं होगा। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पे जो भी डिक्लेरेशन है उसको टिक कर देना है। और यहाँ पे अगर आप टिक करना चाहते हैं उस पर टिक करने के बाद आपका जो रिस्पॉन्स है आपको सेंड हो जाएगा आपकी ईमेल आईडी पे और सबमिट वाला बटन है, इस पर क्लिक करके आप सबमिट कर सकते हैं। ये आपका यहाँ पे रहेगा ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का फॉर्म। उसके बाद आते हैं यहाँ पे जो कि आपका रहेगा डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का फॉर्म। इसका फॉर्म अभी तक एक्टिव है, इसकी लास्ट डेट यहाँ पे अभी थी जो यहाँ पे उन्होंने ऊपर मेंशन कर रखी है जो कि 4 मार्च थी, लेकिन अभी तक इसका फॉर्म एक्टिव है, तो अभी सभी इसको अप्लाई जरूर कर दीजिएगा क्योंकि यहाँ पे इसका एक्सटेंड कर दिया एक्सटेंड कर दिया गया इसका फॉर्म का लास्ट डेट जो कि आपका रहेगा 4 अप्रैल तक। तो सभी बच्चे इसको अप्लाई करना है। यहाँ पे आपका नाम आएगा, फुल नेम, यहाँ पे आपके रोल नंबर आएंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो आपकी ब्रांच आ जाएगी, जैसे कि डिप्लोमा का भर रहे हैं तो अगर आपकी branch mechanical, production, automobile, electrical, ceramic, chemical, computer science, instrumentation, metallurgy या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन या फिर आपकी ब्रांच सिविल है, तो जो भी आपकी ब्रांच है डिप्लोमा की उसको आपको डालना है। आपका यहाँ पे जेंडर कौन सा है उसको डाल देना है। आपका कॉलेज नेम क्या है तो यहाँ पे आपको डाउट रहेगा, अगर आप मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो मध्य प्रदेश के बहुत सारे कॉलेज दे रखे हैं, और अगर आप किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे अदर का ऑप्शन है तो आपको सिलेक्ट करना है। जो बच्चे वीडियो पूरा देखेंगे उन्हीं को समझ में आएगा, बाकी यहाँ पे गलत फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आएगा कॉलेज का नाम क्या है, और आपकी यहाँ पे कॉलेज का नाम अगर आपकी लिस्ट में नहीं है तो यहाँ पे आप अपनी कॉलेज का नाम डाल सकते हैं। आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, उसके बाद आपका एडमिशन ईयर कौन सा था और डिप्लोमा के इनरोलमेंट नंबर क्या है, तो डिप्लोमा के enrolment number slash admission year ऐसे आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद आता है कि यहाँ पे आपका पास आउट ईयर कौन सा है, जून 2024 का है, दिसंबर 2023 का है, जून 2023 का है, जून 2022 का है, दिसंबर 2022 का है, जो भी है उसको फिल करना है। उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर में कितने आपके मार्क्स बने, सेकंड में कितने बने, थर्ड में कितने बने, उसके बाद आपके यहाँ पे फोर्थ में कितने बने, फिफ्थ में कितने बने, सिक्स्थ में कितने बने। जो कैंडिडेट यहाँ पे अभी फिफ्थ सेमेस्टर में है जिनका 2024 का पास आउट ईयर है वो इसको खाली छोड़ देना। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई स्टार मार्क नहीं दे रखा तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद कितने अभी तक बने हैं आपके फिफ्थ सेमेस्टर तक या फिर आपके जो सिक्स सेमेस्टर तक, उसको आपको फिल कर देना है। उसके बाद आता है यहाँ पे total number of subject failed during diploma. अगर आप फेल हो रखे हैं किसी सब्जेक्ट में तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे जीरो फिल कर सकते हैं। उसके बाद आता है यहाँ पे कितनी बैकलॉग है अभी तक, तो अगर आपकी बैकलॉग नहीं है तो यहाँ पे नील वाला बटन है, इस पर टिक करना है, बैकलॉग यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आता है यहाँ पे mobile number first, mobile number second, तो आप अपने एक्टिव मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। उसका नीचे आना है, आपकी ईमेल आईडी डालनी है और आपकी हाइट कितनी है वो आपको यहाँ पे डाल देनी है सेंटीमीटर के अंदर। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, नीचे आके एक सबमिट का बटन है, इस पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। कंपनी आपसे कैसे कनेक्ट होगी वो आपकी ईमेल आईडी के थ्रू आपसे कनेक्ट हो, हो जाएगी। और अगर आपका प्रोफाइल यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड होता है तो आपसे डायरेक्टली यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी। सारे फॉर्म के लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है, लिंक्डइन पे भी दे रखा है, व्हाट्सअप चैनल पे भी दे रखा है, टेलीग्राम चैनल पे भी दे रखा है, तो जाके चेकआउट कर लेना। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको Job की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी Job आप सर्च कर रहे हैं।
ऑल the very best, जय हिंद।